नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे channel cook with suman rathore पे। आज मैं आप सभी के लिए लेके आई हूँ Barbeque Nation Style बहुत ही चटपटी और Crispy corn chaat की रेसिपी। और आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया और टेस्टी corn chaat बन करके तैयार हुई है। तो जब भी आपका कुछ चटपटा खाने का मन हो और टाइम कम हो तो आप फटाफट से ये corn chaat बना सकते हैं। बच्चों को ये corn chaat बहुत ज़्यादा पसंद आती है, तो इसे आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। corn chaat बनाने के लिए मैंने यहाँ पर इस बोल में दो कप स्वीट Corn ले लिए हैं और ये मैंने फ्रोज़न Corn लिए हैं। तो जितने भी मॉल में या आप Barbeque Nation में corn chaat खाते हैं वो सभी यहाँ पर फ्रोज़न Corn का इस्तेमाल करते हैं। इससे चाट बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो अगर आपको ये ना मिले तो आप इसकी जगह फ्रेश Corn भी ले सकते हैं। तो अब इसे हम पकाएंगे। इसके लिए मैंने कढ़ाई ले ली है। कढ़ाई में सारा Corn डाल दें और अब एक तिहाई कप इसके अंदर हम पानी डाल देंगे। इससे ज़्यादा पानी आपको बिल्कुल नहीं लेना है। अब हम इसमें डाल देंगे एक छोटा चम्मच नमक और नमक को हम अच्छे से Corn के अंदर मिक्स कर देंगे। अब आपको इस Corn को पकाना है, तो इसको ढककर के हम पकाएंगे। तो ढक्कन लगा देते हैं इसके ऊपर और मीडियम फ्लेम पे इसे आपको तीन से चार मिनट के लिए पकने देना है ताकि Corn अच्छे से फूल जाए और सॉफ्ट हो जाए। तो चार मिनट हो गई है इसे पकते हुए, चेक करते हैं। तो अब आप देख सकते हैं जो हमारा Corn है अच्छे से पक गया है, एक बूंद भी इसके अंदर पानी नहीं है, सारा पानी Corn ने एब्जॉर्ब कर लिया है। तो अब एक Corn को आप दबा के देखिए कि अच्छे से सॉफ्ट हुआ है या नहीं। तो ये देख सकते हैं आप, Corn हमारा अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। तो गैस को बंद कर देंगे और इसे एक बोल में निकाल लेंगे। तो देखिए मैंने Corn को यहाँ पर बोल में निकाल लिया। अब हम इसके अंदर डालेंगे एक चौथाई कप चावल का आटा। इससे जो हमारी चाट है वो बहुत ही क्रिस्पी बनेगी। और अब डाल देंगे दो बड़े चम्मच इसके अंदर कॉर्नफ्लावर और दो बड़े चम्मच ही इसमें मैं डाल रही हूँ मैदा। अब हम डाल देंगे एक चौथाई छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर और एक चौथाई छोटी चम्मच ही डाल देंगे नमक। अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से Corn के अंदर मिला देते हैं। पानी आपको इसमें बिल्कुल भी नहीं डालना है क्योंकि Corn में ऑलरेडी पानी है, मॉइस्चर है, इसे हमने जस्ट बॉईल किया था। तो देख सकते हैं सारी चीज़ें इसके ऊपर अच्छे से लग गई है, कोट हो गया है जो Corn है। तो अब हम क्या करेंगे, एक दूसरा बोल लेंगे और इसके ऊपर रख देंगे बड़ी वाली छलनी। छलनी में यहाँ सारा जो Corn है आप डाल दें इसके अंदर। अब इसे आपको छान लेना है ताकि इसके अंदर जितना भी आटा है, जो एक्स्ट्रा जो फ्लावर बचा हुआ है वो निकल जाए। तो ये देख सकते हैं मैंने इसे अच्छे से छान लिया है। अब हमारा Corn एकदम रेडी है। तो इसे अब हम फ्राई करेंगे। तो फ्राई करने के लिए मैंने कढ़ाई में तेल को अच्छे से गर्म कर लिया है।
अब इस गरम तेल में आपको थोड़ा थोड़ा करके दो बारी में Corn को फ्राई करना है। तो इस तरह से Corn को बिल्कुल पास से डालें तेल में, दूर से डालेंगे तो छींटे उठ सकते हैं और आपका हाथ जल सकता है। अब Corn को ना इस तरह से बीच बीच में चलाते हुए आपको थोड़ा सा क्रिस्पी हो जाने तक फ्राई कर लेना है। कम से कम दो मिनट लगते हैं। तो दो मिनट बाद आप देखिए जो हमारा Corn है अच्छे से फूल गया है और बहुत ही क्रिस्पी हो गया है। इसका कलर भी देख सकते हैं कितना अच्छा आया है। तो इसे हम एक टिश्यू पेपर पे निकाल लेते हैं। तो देखिए मैंने सारा Corn टिश्यू पेपर पर निकाल लिया है ताकि इसका एक्सेस ऑयल निकल जाए। अब सेम इस तरीके से जो बचा हुआ Corn है ना, इसे भी फ्राई कर लेंगे। थोड़ा पास से ही गिरें ताकि ऑयल ना लगे आपके ऊपर और इस तरह से इसे फ्राई कर लें क्रिस्पी होने तक। तो सारा Corn मैंने फ्राई कर लिया है और बोल में निकाल लिया है। तो एक दूसरे बोल में इसे हम ट्रांसफ़र कर लेते हैं। तो इस बोल में इसे डाल लें। अब हम इसके अंदर कुछ मसाले डालेंगे। तो सबसे पहले डाल रही हूँ आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई छोटी चम्मच डाल देंगे नमक, एक चौथाई छोटी चम्मच ही डालना है आपको भुना हुआ जीरा पाउडर, आधी छोटी चम्मच डाल देंगे इसमें अमचूर पाउडर, एक चौथाई छोटी चम्मच डाल रही हूँ चाट मसाला। अब इन सारे मसालों को आप Corn के अंदर अच्छे से मिक्स कर लें। इन मसालों से ना बहुत बढ़िया टेस्ट आता है, बहुत ही चटपटी चाट बन करके तैयार होती है। तो देखिए मैंने सारे मसालों को Corn के अंदर मिला दिया है और ये लीजिए दोस्तों हमारी Barbeque Nation Style बहुत ही चटपटी और crispy corn chaat बन करके तैयार है। आप इसे अपने घर पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। बच्चों की फेवरेट होती है ये, क्योंकि ये होती ही इतनी टेस्टी है। तो इसे अब हम सर्व कर देते हैं। आप चाहें तो इसके अंदर अपनी पसंद अनुसार और भी चीज़ें ऐड कर सकते हैं, बट ये यूं ही अच्छी लगती है क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है। तो दोस्तों अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबाना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। Take care, bye bye.